हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक रेक्टेंगुलर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक hard working and analytic type की पर्सनैलिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और साथ ही साथ काफ़ी अच्छी लेंथ में भी नज़र आ रही हैं। फिंगर्स के ऊपर बारीक सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। कुछ इस तरह की रेखाओं का फिंगर्स के ऊपर मौजूद होना नेटिव को मिलनसार स्वभाव देता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी के तौर पर ऐसे व्यक्ति को देखा जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस, इनकी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस से। इस तरह की थिक फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना अच्छा रहेगा। अगर तर्जनी उंगली की बात की जाए तो हल्का सा झुकाव इस फिंगर का अंदर की तरफ होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना नेटिव के भीतर आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इनकी गुरु फिंगर थिक है और बिल्कुल अच्छी लेंथ में है, जिसकी वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी, दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और ऐसे व्यक्ति जीवन में अध्यात्म के रास्ते पर चलने वाले होते हैं। अगर हम इनके, इनकी शनि फिंगर की बात करें तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर और काफ़ी थिक भी नज़र आ रही है। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना इंडिकेट करता है कि नेटिव मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। ये लोगों की शनि फिंगर स्ट्रांग होती है, ऐसे व्यक्ति मेहनती होने के साथ साथ डिसिप्लिन्ड होते हैं और यही वजह रहती है कि जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। सूर्य फिंगर की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में है। सूर्य फिंगर की लेंथ को देखा जाए तो इनकी तर्जनी से अधिक है। अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर ज़्यादा लेंथ में है और सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल देता है। ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में होती है, काफ़ी क्रिएटिव नेचर के होते हैं, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर स्वभाव के भी देखे जा सकते हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन में कई बार रिस्क ले लेते हैं, कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे लोगों को रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है जिनकी सूर्य फिंगर लंबी हो। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं रहती हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ नेटिव का रुझान जीवन में अधिक देखने को मिलेगा। अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर लंबाई में अच्छी है लेकिन थोड़ी सी लो सेट हो रही है। अगर फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ की जाए तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और गुरु फिंगर इनकी मरकरी फिंगर के मुकाबले हाई सेट हैं, जबकि यह फिंगर थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई, जिसकी वजह से थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव, थोड़ी शाई नेचर भी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। लेकिन यह फिंगर लेंथ में अच्छी है। यहाँ से आप देखेंगे यह फिंगर लंबाई में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंचती हुई, इवन इनकी सूर्य फिंगर ज़्यादा लंबाई में तो भी यह फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में होकर इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंच रही है, जो बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हल्का गैप इन दोनों फिंगर्स के बीच में, इवन इनकी सूर्य और शनि फिंगर के बीच में भी एक गैप आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें इनके माउंट्स की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका गुरु पर्वत यानी तर्जनी उंगली के नीचे का जो एरिया है काफ़ी अच्छी स्पेस लिए है, काफ़ी उभरा हुआ है। इस तरह का गुरु पर्वत होना नेटिव को ज्ञानवान बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपनी नॉलेज की वजह से ही जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर लेते हैं और इवन ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। खास तौर पर 40 वर्ष की एज के बाद ऐसे व्यक्ति का जो रुझान है वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ अधिक होने लगता है। ऐसे व्यक्ति समाज में भी काफ़ी अच्छा मान सम्मान पाते हैं और काफ़ी अच्छे ज्ञानवान होते हैं, दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनका गुरु पर्वत इस तरह से उभरा हुआ हो। इनके अंगूठे के ऊपर आपको एक यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। यह जो एक शेप बनती है आँख जैसी, इससे यव का चिन्ह या फिर बुद्धाजाई का चिन्ह कहा जाता है। जिनके भी हाथ पर ऐसा चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीज़ों का आभास नेटिव को पहले से ही हो जाता है। ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्री सक्रिय रहती है। आप यहाँ पर देख पाएंगे एक क्रॉस की आकृति आपको इस एरिया में बनती हुई नजर आएगी। यह दोनों रेखाओं के बीच में, यानी ऊपर वाली रेखा जो हार्ट लाइन है और नीचे वाली यह रेखा माइंड लाइन है, इन दोनों के बीच में ऐसा क्रॉस बन जाए तो इससे मिस्टिक क्रॉस कहा जाता है। और जिनके भी हाथ पर मिस्टिक क्रॉस बनता है, ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास काफ़ी अच्छे से होता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट साइंसेस में भी होती है, जैसे यह पामिस्ट्री है, एस्ट्रोलॉजी, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी जैसी विद्याएं हैं। ऐसी विद्याओं की तरफ भी नेटिव का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। शनि पर्वत इनका हल्का सा दब रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ से यह एरिया हल्का सा इस साइड से दबा हुआ, इस वजह से नेटिव के जीवन में संघर्ष थोड़ा ज़्यादा होगा। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ता है, लेकिन हाथ में भाग्य रेखा मौजूद है। आप देख सकते हैं यह लाइन जो शनि पर्वत की तरफ बढ़ रही है, इस तरह की रेखा होने से नेटिव अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं पाने में कामयाब हो जाता है। सूर्य पर्वत की बात की जाए तो आप देख पाएंगे शनि की भांति सेंटर से यह माउंट आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। सूर्य माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में यश मिलने में कमी महसूस हो सकती है। ऐसा व्यक्ति जिनका सूर्य पर्वत दब रहा होता है, दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, ऐसा व्यक्ति कितनी भी दूसरों की मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या इनाम नहीं मिल पाता, जो सूर्य माउंट के वीक होने की वजह से होता है। मरकरी माउंटेन का काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है। आप देखोगे यह माउंट काफ़ी उठा हुआ, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स, नेटिव की कैलकुलेशंस और बिजनेस एक्यूमेन काफ़ी अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति चीज़ों का पूर्वानुमान बहुत अच्छे से लगा पाते हैं जिनका मरकरी माउंट इस तरह से उभरा हुआ हो और प्रोमिनेंट हो। अगर इनकी मेजर लाइंस की बात की जाए तो आप देख पाएंगे इनकी हार्ट लाइन कुछ इस तरह से अच्छी गोलाई में नज़र आ रही है। यहाँ से एक ब्रांच निकलकर और यहाँ से एक ब्रांच निकलकर इस तरह से एक त्रिशूल का चिन्ह बना रही है। ट्राइडेंट के साइन का होना बहुत ही पॉजिटिव होता है। अगर ट्राइडेंट की एक ब्रांच गुरु पर्वत पर पहुँच जाए तो ऐसे व्यक्ति दिल से स्पिरिचुअल होते हैं और यहाँ पर इस तरह का ट्राइडेंट बनना नेटिव को भाग्यशाली बनाता है। ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की पाने में ज़रूर कामयाब होता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, किसी तरह की चीटिंग से या फ्रॉड के ज़रिए धन कमाने की कोशिश करने लगे तो बड़ी दिक्कतें जीवन में आ जाती हैं और कई बार तरक्की रुक जाती है। इसलिए जिनके भी हाथ पर ऐसा ऑस्पिशियस साइन बन रहा हो, ऐसे व्यक्ति को हमेशा ईमानदारी के रास्ते पर चलकर ही धन कमाना चाहिए। ओवरऑल इनकी जो हार्ट लाइन है काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर कोई भी मेजर इशू नहीं है। कुछ हल्की डाउनवर्ड ब्रांचेस यहाँ पर होना नेटिव को कई बार लेटर एज में चलकर कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज दे सकती हैं, जैसे blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी समस्याएँ 50 के बाद की एज में होने की संभावनाएँ इस तरह की रेखाओं की वजह से रहती हैं। अदरवाइज कोई भी मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर हमें इनकी हार्ट लाइन के ज़रिए नज़र नहीं आ रही। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो आप देख सकते हैं इनकी जो माइंड लाइन है कुछ इस तरह से हल्का सा झुकाव लिए हुए काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही है। इस तरह की माइंड लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मेमोरी और नेटिव की लॉजिकल पावर काफ़ी अच्छी होगी। इस रेखा का हल्का सा झुकाव नीचे की तरफ चंद्र पर्वत की तरफ होना दर्शाता है कि नेटिव थोड़ा ओवर इमेजिनेशन करने वाला होगा। ऐसे व्यक्ति कल्पनाशील होते हैं और कई बार ज़्यादा कल्पनाएँ करने की वजह से, ज़्यादा सोचने की वजह से नेटिव को तनाव और स्ट्रेस जैसी समस्याओं का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। अदरवाइज इस रेखा की लंबाई अच्छी होने की वजह से नेटिव की मेमोरी अच्छी रहती है और ऐसे नेटिव की लॉजिकल पावर भी काफ़ी अच्छी होती है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देखोगे यहाँ पर इनकी जो जीवन की रेखा है बहुत अच्छी लंबाई में है। यहाँ से शुरू होने वाली जीवन रेखा आपको लगभग इस एरिया तक पहुँचती हुई नजर आएगी। जीवन रेखा का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लंबी रहेगी। ऐसे व्यक्ति लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज तक लाइफ को एंजॉय करते हैं। जीवन रेखा के साथ साथ यहाँ पर बहुत अच्छा एक फिश का सिंबल बन रहा है। यह जो सिंबल है इसको मछली का चिन्ह कहा जाता है। यहाँ पर यह राहु और केतु एक्सिस के ऊपर है। ऐसा साइन अगर हाथ में बनता है तो यह नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन का लाभ देता है। ऐसा साइन होने से नेटिव को कई बार शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के ज़रिए, इनहेरिटेंस के ज़रिए, जैसे पुश्तैनी ज़मीन जायदाद है या प्रॉपर्टी है, ऐसी चीज़ों का लाभ जीवन में मिल सकता है। इस तरह का फ़िश का सिंबल बनना जीवन में लंबी दूरी की यात्राएँ भी नेटिव को देता है। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में कई बार फॉरेन ट्रैवल करने का मौका भी मिल जाता है। इनका जो मंगल पर्वत है काफ़ी उठा हुआ है। आप देखोगे यहाँ पर यह एरिया उभरा हुआ इनर मार्स का एरिया है। इस तरह का उठा हुआ मंगल पर्वत जीवन में काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना देता है। इस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव नेटिव को थोड़ी अग्रेसिव नेचर भी दे सकता है। शुक्र पर्वत की बात की जाए तो इनका वीनस का जो माउंट है काफ़ी उठा हुआ है। शुक्र पर्वत अगर किसी व्यक्ति का उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति एंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर किसी भी तरह का ब्लैक या ब्राउन स्पॉट होना अच्छा नहीं माना जाता। आप यहाँ पर देखते हैं कुछ इस तरह का एक डार्क और यहाँ पर भी एक स्पॉट बनता हुआ, किसी भी वजह से यह स्पॉट बन सकते हैं। अगर वीनस माउंट के ऊपर ऐसे चिन्ह बनते हैं तो नेटिव को अपनी फैमिली की वजह से कई बार चिंताएँ रहती हैं, पारिवारिक समस्याओं की वजह से नेटिव थोड़ा परेशान रह सकता है। इवन कई बार नेटिव को अपनी हेल्थ को लेकर भी कुछ माइनर इश्यूज आ सकते हैं, जैसे पथरी जैसी कोई प्रॉब्लम होना या यूरिनरी इन्फेक्शन होने की संभावनाएँ भी इस तरह के ब्राउन स्पॉट्स की वजह से जीवन में पॉसिबल हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो यह जो एरिया है यहाँ पर काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, जो बहुत ही अच्छी बात है। अगर चंद्र पर्वत के ऊपर नेगेटिव चिन्ह बने तो वो डिप्रेशन यानी अवसाद का कारण बनते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत अच्छा मून का एरिया, सिर्फ हल्का सा इनका मस्तिष्क रेखा का झुकाव इन्हें थोड़ी ओवर थिंकिंग दे सकता है, अदरवाइज कोई भी मेजर प्रॉब्लम हमें इनके चंद्र पर्वत से मून माउंट से नज़र नहीं आ रही। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।